The economies हमारे रीजन में India was expecting twenty billion dollars, उसको आठ बिलियन डॉलर्स इस साल में uh, आ गए डिस्पाइट, यानी मार्च से uh, इस थर्टीएथ जून तक हमारे आउटफ्लोज का सिलसिला जो डिस्पाइट यानी इससे पहले भी था, कोविड नाइन्टीन के बाद तो और बुरी सिचुएशन हो गई। So what is your view on this Asif भाई?
सानी साहब, इसमें मार्केट के दो एस्पेक्ट्स हैं। एक तो प्योर फंडामेंटल्स हैं जो कंपनीज लिस्टेड हैं। मैक्रो इकोनॉमी पे हमने बात की है कि जो चैलेंजेस pakistan ने फेस किए फिस्कल साइड पे, बीच में दो हज़ार अठारह में हमारा चरंट अकाउंट क्राइसिस बहुत ज़्यादा डीपन हो गया, करेंसी डिवैल्यूएशन बहुत हुई, वो तो मैक्रो लेवल रिस्क फैक्टर्स सबको पता है और जो चैलेंजेस रहे हैं वो सबको मालूम है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि हमारे यहाँ, मैं अगर आपको मार्केट के बारे में एक थोड़ा सा स्नैपशॉट दूँ तो हमारी मार्केट की total free float market capitalization जो गवर्नमेंट स्पॉन्सर्स की शेयर होल्डिंग के के अलावा बाकी जो मार्केट की कैपिटलाइजेशन बनती है वो तकरीबन ग्यारह साढ़े ग्यारह बिलियन डॉलर की रेंज में बनती है, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है। और इसका अगर आप sector वाइज ब्रेकडाउन देखेंगे तो तकरीबन तेईस परसेंट चौबीस परसेंट वेट जो है वो एनर्जी sector का है, पूरी एनर्जी चेन, जिसमें एक्सप्लोरेशन प्रोडक्शन कंपनी है, कंपनीज हैं, रिफाइनिंग है, oil marketing, gas distribution, power generation, ये सेक्टर्स आ जाते हैं।
जी बिल्कुल,
मजीद तेईस चौबीस परसेंट जो है वो फाइनेंशियल sector है, commercial banks, N B F Cs वगैरह, मुदारबस, ये सेक्टर्स में आ जाते हैं। फिर मजीद तकरीबन बारह तेरह परसेंट फ्री फ्लोट का वो हमारा फर्टिलाइजर sector है। तो pakistan के तीन major sectors energy, financial services और फर्टिलाइजर मिला के तकरीबन साठ percent of P S E hundred का फ्री फ्लोट रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बल्कि psx का फ्री फ्लोट रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
राइट राइट।
तो ये सेक्टर्स, इनमें जो चैलेंजेस रहे हैं वो दो सेक्टर्स पे मैं आपको सिर्फ आपके you know audience के लिए सिर्फ एक्सप्लेन कर सकूं ब्रीफली। एक ही एनर्जी का जो हमने इशू रिप्रेजेंट प्रेजेंट किया पहले भी। अब pakistan की सूरत हाल ये है कि सर्कुलर डेट की वजह से इन कंपनीज की अकाउंटिंग प्रॉफिटेबिलिटी तो बहुत है। ई एंड पी कंपनीज में अगर आप O D C, P P L, P O L, you know जितनी पूरी चेन है, इस तरह पावर कंपनीज, उनकी अकाउंटिंग प्रॉफिट्स बहुत है, लेकिन पिछले कुछ सालों में सर्कुलर डेट के डीपन होने की वजह से इनकी डिविडेंड पेइंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा कंस्ट्रेन हो गई है। दो हज़ार अठारह में जो फिस्कल ईयर दो हज़ार अठारह था उसमें मार्केट का टोटल जो डिविडेंड, कैश डिविडेंड पेड था वो तकरीबन तीन सौ नब्बे अरब रुपया था, और जो जून दो हज़ार बीस में फिस्कल ईयर खत्म हुआ है उसमें वो अमाउंट रिड्यूस हो गया, तीन सौ दस बिलियन से भी नीचे चला गया, तकरीबन बाईस परसेंट की रिडक्शन हो गई है। और इस रिडक्शन का अगर ब्रेकडाउन देखते हैं तो आपको नजर आएगा कि एनर्जी sector में सबसे ज्यादा रिडक्शन आई है डिविडेंड्स में। तो हमारे सर्कुलर डेट ने हमारी मार्केट को भी बहुत ज्यादा डायरेक्टली इफेक्ट किया है, क्योंकि एनर्जी की बहुत बड़ी रिप्रेजेंटेशन है you know Pakistan stock exchange के अंदर।
राइट,
दूसरा sector जो इम्पोर्टेंट है फाइनेंशियल सर्विसेज, उसमें जिस तरह के कुछ टैक्सेशन मेजर्स, रेगुलेटरी चेंजेस आए हैं मिनिमम प्रॉफिट रेट रेजीम से मुतल्लिक, फिर प्लस कोविड के बाद ये ये sector जो ज़्यादा हिट हुआ है, तो ये sector regulatory changes, circular debt से बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुए हैं। और दूसरा ये कि जो फॉरेनर्स का pakistan में, तो ये जब डिविडेंड्स आपके गिरना शुरू हो गए, हम हमारा एक की सेलिंग पॉइंट ट्रेडिशनली हुआ करता था स्टॉक pakistan स्टॉक एक्सचेंज का, जब हम भी रोड शोज करते थे या इन्वेस्टर से बात करते थे तो हम डिविडेंड यील्ड की बात करते थे।
या
अब अनफॉर्चुनेट बात ये हो गया कि हमारी डिविडेंड यील्ड मार्केट की बहुत ज्यादा हर्ट हो गई, डिविडेंड पेइंग कैपेसिटी जो है कंपनीज की, डिविडेंड टू अर्निंग्स रेशियो जो है वो बहुत ज्यादा रिड्यूस हो गई है। और दूसरा ये कि टिपिकली ग्लोबल इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो सर्टन तरह के सेक्टर्स में जो उस वक्त ग्लोबल थीम्स होती हैं या जो ग्लोबल एनवायरनमेंट होता है उसके हिसाब से इन्वेस्ट करते हैं। हमारे यहाँ एनर्जी और फाइनेंशियल सर्विसेज ये दुनिया में शायद उन सेक्टर्स में आ गए हैं, या या ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग के जिनको सनसेट इंडस्ट्रीज कहा जाना शुरू हो गया है, टेक्नोलॉजी डिसरप्शन से ज़्यादा इफेक्ट होंगे। इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट ग्लोबली जो है वो उन सेक्टर्स में technology, consumer, pharmaceutical, you know इस तरह के सेक्टर्स में जो कि higher growth in future you know future की इंडस्ट्रीज हैं उनमें ज़्यादा होता है। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली उन सेक्टर्स की रिप्रेजेंटेशन लेस देन शायद सिक्स सेवन परसेंट होगी टोटल स्टॉक एक्सचेंज पे। हमारी जो बेस्ट कंज्यूमर कंपनीज होंगी, कंज्यूमर ब्रांड्स होंगे जिसमें मल्टीनेशनल शामिल हैं या लोकल कंपनीज शामिल हैं, वो लिस्टेड नहीं है। हमारी जो बिगेस्ट फार्मास्यूटिकल कंपनीज लोकल होंगी वो लिस्टेड नहीं है। हमारी टेक्नोलॉजी कंपनीज की रिप्रेजेंटेशन नहीं है। तो ये एक की फैक्टर है कि हमारे यहाँ क्योंकि जिन इन्वेस्टर्स, जिन फॉरेन इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट हो सकता है pakistan में, जिस तरह के वो सेक्टर्स में इंटरेस्टेड है, हमारे यहाँ वो कंपनीज अवेलेबल नहीं है फॉर इन्वेस्टमेंट। वो प्राइवेट स्पेस में एग्जिस्ट करती है, प्राइवेट स्पेस में इन्वेस्टमेंट आ भी रही है। pakistan में अली बाबा ने आके इन्वेस्टमेंट की हुई है, अली पे pakistan आ चुका हुआ है, और बहुत सारी दुनिया के फंड्स जो है वो प्राइवेट मार्केट्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो प्राइवेट कंपनीज लिस्टेड स्पेस में आने को तैयार नहीं है, बल्कि बहुत सारे अच्छे अच्छे ब्रांड्स, बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज जो वो इंक्रीजिंगली डीलिस्टिंग की तरफ जाना चाहते हैं, क्योंकि उनका इंसेंटिव टू स्टे लिस्टेड, चाहे वो फिस्कल साइड से हो टैक्सेशन की फॉर्म में, या वो इंसेंटिव हो in shape of capital raising ability या रिक्वायरमेंट टू रेज कैपिटल, वो नहीं एग्जिस्ट करता।
या
तो इसलिए हम ये चैलेंज फेस कर रहे हैं। जब तक हम मार्केट को खुद डेवलप करने की कोशिश नहीं करेंगे, ऐसे stocks को नहीं लेके आएंगे कि जिसमें ग्लोबल इंटरेस्ट आ सके। हमारे यहाँ इस वक्त जो kse हंड्रेड के अंदर जो मेजर stocks होंगे, ये ज्यादातर वो stocks हैं जो दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार आठ के दरमियान लिस्ट हुए, जो टॉप दस में से मेरा छह तो ऐसे ही होंगे।
जी बिल्कुल, राइट
हमने पिछले दस सालों में स्टॉक मार्केट में शायद जो उसका ट्रू रोल था Capital Formation का या कैपिटल मोबिलाइज करने का, वो उसने प्ले नहीं किया। और इसमें मेरे ख्याल है तमाम स्टेक होल्डर्स भी जिम्मेदार हैं, ब्रोकर्स भी जिम्मेदार हैं।
राइट
You know जो बाय साइड के फंड्स होंगे वो भी जिम्मेदार होंगे, लेकिन ओवरऑल रेगुलेटरी एनवायरनमेंट ऐसा कंड्यूसिव नहीं है कि जिसपे आप इनकरेज कर सकें इन बड़ी बड़ी कंपनीज को जो प्राइवेट स्पेस में काम कर रही हैं, जिसमें पी एन जी हो या यूनिलीवर हो या खाड़ी हो या हिल्टन या गेट्स, ये बड़े बड़े नाम मैं आपको बता रहा हूँ, या टेलीकॉम कंपनीज हो, वो लिस्ट हो।
या है, बिल्कुल बिल्कुल। आसिफ भाई, आपको ये नहीं लगता कि pakistan के तकरीबन तमाम सेक्टर्स में जो ब्लैक इकोनॉमी है उसका एक एक ड्यू रोल है, और हम देखते हैं कि ब्लैक इकोनॉमी की जो मार्केट है और जो एक्स्ट्रा पैसा है जिसको कहते हैं फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा की हमारी ग्रे इकोनॉमी है, इसके लिए बार बार हम स्कीम्स भी देखते हैं कि एमनेस्टी स्कीम्स आती रहती हैं, but why for the why in particular for the capital market? हमने देखा एक ऑटोमेटेड प्रोसेस भी आया था एन सी एस एस से, वो नादरा ने वो प्रोसेस रिवोक कर दिया, यानी आपको बगैर कहीं जाए ये वाली अकाउंट ओपनिंग। मैं आपको अपना ज़ाती एक्सपीरियंस बताता हूँ कि शिकागो मर्केंटाइल बोर्स में हमने अपना एज अ ट्रेडर अकाउंट खोला, it was a matter of three to four days, everything online. Pakistan में ये चीज़ हो गई और फिर रिवोक हो गई। क्या कैपिटल मार्केट से कोई ख़ास किस्म का लगाव है पावर ब्रोकर्स को, सेंटर में बैठे हुए लोगों को, कि सब जगह पैसा जाए, रियल एस्टेट में जाए, हर जगह जाए, यहाँ नहीं आना चाहिए because इससे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो रही है? I mean it's just on a lighter note.
अब आप आप सही फरमा रहे हैं। I think ये तो पॉलिटिकल लेवल पे किसी को ओनरशिप स्टॉक मार्केट के बारे में, क्योंकि जिस तरह मैंने अपने शुरू में अर्ज की थी ना, एक परसेप्शन का इशू है।
हाँ,
कोई ये नहीं सोचता कि जो रोजाना जो अखबार में या टी वी के हेडलाइन सुनता है, एक आम आदमी जो स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं भी कर रहा है, जब उसको ये पता चलता है कि आज स्टॉक मार्केट का इंडेक्स बढ़ा, जिस वजह से भी बढ़ा, तो उसको एक फील गुड फीलिंग होती है, एक फील गुड फैक्टर क्रिएट होता है कि अगर मार्केट ऊपर जा रही है, वो शायद इंटरप्रेट करेगा कि ये you know ये एक रिफ्लेक्शन है कि चीजें बेहतर हो रही हैं। तो हमारे यहाँ पॉलिटिकल लेवल पे भी कोई स्टॉक मार्केट को सीरियसली कभी लिया नहीं गया। और दूसरा ये जो रेगुलेटरी इश्यूज हैं, क्योंकि ये sector वो sector है कि जिसको जो ऑलरेडी बहुत ज्यादा हेवीली डॉक्यूमेंटेड है, यहाँ पे हर चीज की मनी trail exist करती है और अभी से नहीं, बहुत पिछले बीस सालों से एग्जिस्ट करती है।
over regulated, राइट.
तो उसी को जब भी आपने को कंप्लायंस इंटरनेशनली पूरी करनी होती है तो इन्हीं सेक्टर्स के ऊपर बहुत ज्यादा बोझ आ जाता है। और दूसरा ये कि शायद क्योंकि हम इस प्रोसेस में हमारे रेगुलेटर भी आहिस्ता आहिस्ता सीख रहे हैं, अब सेंट्रल बैंक की शायद ability to regulate and manage वो ओवर the decade ज्यादा इवॉल्व हुई भी है।